नमस्कार दोस्तों, आज बात करेंगे ICG dye की यूज़ के बारे में। आईसी मतलब Indocyanine Green. ये आजकल एक नई technology है जो हम surgery से पहले पेशेंट के ब्लड में ये डाई इंजेक्ट करते हैं और उसके बाद कुछ special camera से ड्यूरिंग surgery हम कैमरा का मोड स्विच करके कुछ पर्टिकुलर टिश्यूज़ को डिफरेंट कलर्स में देख सकते हैं। इसका बहुत अच्छा यूज़ है gallbladder surgery में। Gallbladder surgeries बहुत सिंपल होने के साथ साथ बहुत मुश्किल भी हो सकती हैं और डिफिकल्ट केसेस जहां पर स्वेलिंग है या बहुत इन्फेक्शन है वहां पर gallbladder का डक्ट या जो लिवर के मेन डक्ट्स हैं उन्हें आइडेंटिफाई करने में डिफ़िकल्टी होती है। सो ऐसे केसेस में अगर पेशेंट को ICG dye दी जाए और आपके पास स्पेशल कैमराज हों जिसमें कि ड्यूरिंग surgery हम ये structures को डिफरेंट कलर में देख पाएँ, तो इनकी आइडेंटिफिकेशन बहुत इजी हो जाती है और इसकी वजह से surgery में टाइम कम लगता है और उसमें होने वाली कॉम्प्लिकेशन से भी बचा जा सकता है। Gallbladder surgery में बहुत कॉमन होने के साथ साथ एक ये भी दिक्कत है कि ऐसे structures के साथ gallbladder जुड़ा होता है जो कि बहुत वाइटल हैं और अगर इनकी इंजरी हो जाए तो इन्हें ठीक करने में काफ़ी समय लग सकता है, पेशेंट को बहुत सारी प्रॉब्लम आ सकती हैं और उसकी लाइफ बहुत हद तक ख़राब हो सकती है। सो Gallbladder surgeries में सेफ्टी बहुत इंपॉर्टेंट है और जैसे जैसे technology इंप्रूव हो रही है, कैमरास की क्लैरिटी इंप्रूव हो रही है, वैसे ही ये एक नई टेक्निक इसके अंदर इंट्रोड्यूस की गई है जिससे कि हम कुछ structures को डिफरेंट कलर में देख पाएँ ताकि उनकी आइडेंटिफिकेशन ईजी हो जाए, surgeon फ्रेंडली हो जाए और डायसेक्शन ईजी हो जाए और आपको पहले से बेटर रिजल्ट्स मिले। जैसे कि आप पिक्चर्स में देख सकते हैं कि during difficult surgeries bile duct और gallbladder के जो डक्ट है उसकी आइडेंटिफिकेशन डिफिकल्ट हो सकती है और जैसे ही हम कैमरे का मोड शिफ्ट करते हैं ये structures इजीली विजिबल हो जाते हैं। कैमरा इस मोड में नियर इंफ्रारेड लाइट यूज करता है और बाइल डक्ट और cystic duct, gall bladder, liver, ये सारे structures जो हैं ये ग्रीन कलर में दिखने लगते हैं और इनके आसपास जो दूसरे मेजर इंपॉर्टेंट structures हैं जैसे कि बड़ी-बड़ी ब्लड वेसल्स हैं और आंत है, उनमें ये ग्रीन कलर नहीं आता। तो हमें बड़े क्लियरली पता चलता है कि कौन सा पार्ट हमें रिमूव करना है या कौन सा पार्ट हमें सेव करना है और इसकी हेल्प से हम surgery में इजीली प्रोसीड कर सकते हैं और जो वाइटल ऑर्गन्स हैं उनकी इंजरीज को प्रिवेंट कर सकते हैं। सो we hope कि ये वीडियो देखकर आपको आइडिया लगा होगा कि क्या-क्या नई टेक्नोलॉजीज़ आ गई हैं आजकल gallbladder surgery में। और अगर आप ये सर्जरीज करवाना चाह रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि अगर आपका gallbladder एक डिफ़िकल्ट केस है तो किसी ऐसे सेंटर से कराइए जहां पर ऐसी टेक्नोलॉजीज़ अवेलेबल हो।